हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है मेरे YouTube channel MI kitchen and vlogs में। दोस्तों, ये है नमी वाला ड्राई फिश या इसे शिदोल भी बोलते हैं। तो आज मैं बनाऊंगी इसकी भरता, तो आप लोग वीडियो अंत तक प्लीज़ ज़रूर देखिए। शीतल के भरता बनाने के लिए मैं ले लूँगी ककोरा का पत्ता, जो हमारे घर में ही है, क्योंकि शीतल को अगर आप डायरेक्टली तवा पे सेकने रख देंगे तो तवा के बीच में लग सकता है, तो इसीलिए मैंने ले लिया है ककोरा का पत्ता और इसे अच्छी तरह से धो लेंगे। अभी देखिए यहाँ पर ले लिया है हरी मिर्च बहुत सारा और लहसुन की कलियाँ भी लिया है और शीतल को अच्छी तरह से साफ़ करके मैंने रख दिया है। अभी गैस ऑन करेंगे और एक मिट्टी की तवा लेंगे और उसी में सारी चीज़ें हम रोस्ट करेंगे। तो सबसे पहले शीतल को इस तरह से पत्ते से मोड़ देंगे, एस लाइक के पान पान जैसे मोड़ते हैं तो इसी तरह से मोड़ देंगे। और सबसे पहले तवा पे डाल देंगे हरी मिर्च और लहसुन की कलियाँ और इन सबको अच्छी तरह से हम लोग ड्राई रोस्ट करेंगे। दोस्तों, अगर सर्दी ज़ुकाम ज़्यादा हो जाए तो ये चटनी बनाकर या ये भरता बनाकर आप खाएंगे तो आपको बहुत राहत मिलेंगे। हाँ, तीखा थोड़ा ज़्यादा डालना पड़ता है, तो इसी वजह से मैंने हरी मिर्च कुछ ज़्यादा ही डाल दिया। तो मेरा ये देखिए हरी मिर्च और जो लहसुन है ये रोस्ट हो चुका है। तो अभी मैं ये देखिए इसमें डाल दूँगी और फिर ये अभी जो बनाया था पत्ते से शीदल का जो पैकेट बनाया था तो उसे अब मैं रोस्ट कर दूँगी और बहुत ही अच्छी तरह से उलट पलट कर इसको रोस्ट करूँगी। और रोस्ट होने के बाद इसे भी एक साथ में ले लूँगी और इसे अच्छी तरह से कूट दूँगी। इस तरह से कूटे, अगर सिलबट्टा है तो सिलबट्टे पर भी आप कूट सकते हैं, लेकिन हमारे घर में नहीं है तो मैं इसी में इसको कूट रही हूँ। इसमें स्वाद अनुसार नमक भी मैंने डाल दिया और बहुत ही आसानी से बहुत ही कम समय में ये भरता बनकर बिल्कुल रेडी हो गया। तो कैसा लगा ये भरता आप लोगों को? अगर पसंद आए ये रेसिपी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और आप लोग भी ये रेसिपी घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए। आशा करती हूँ आप लोगों को ये रेसिपी बहुत पसंद आएंगे। अगर आप लोगों को मेरे चैनल में और भी वीडियो देखना है तो प्लीज़ मेरे साथ बनी रहिए और मुझे सपोर्ट कीजिए। Thank you so much for watching.